Hello friends, welcome to online classes. Friends, यहाँ पे आज हम जनरल साइंस के काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करने जा रहे हैं, जिसका पहला पार्ट हमने कर लिया है और आज इसका दूसरा पार्ट हम लेके आए हैं। तो इस तरह से दोनों पार्टों को मिला के यहाँ पे 60 क्वेश्चंस इस टॉपिक के लिए, कोशिका हमारा टॉपिक है आज का। और इस टॉपिक की बात करें तो यहाँ से एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जिस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं उन्हीं क्वेश्चंस को यहाँ पे रखा गया है। तो चलो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए, आपको जिस किसी क्वेश्चन का आंसर आता है आप कमेंट करके आंसर बता सकते हो। देखिए, पहला क्वेश्चन है कि ब्लू ग्रीन शैवाल होते हैं। ऑप्शन है प्रोकैरियोट्स या फिर यूकैरियोट्स या फिर ए और बी दोनों या फिर ना तो ए और ना बी। क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रोकैरियोट्स, यहाँ पे राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट यहाँ पे क्या बोला है कि पादप में उपस्थित जो कोशिका भित्ति जो है, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं सेल वॉल, ये निम्नलिखित में से किससे निर्मित होती है ये बताना है। ऑप्शन है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट या फिर सेलुलोज या फिर ऑप्शन बी और सी दोनों से। तो देखो, जो कोशिका भित्ति होती है सेल वॉल, ये सेल्यूलोज से निर्मित होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा option C cellulose. Next question, endocytosis का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? किसकी बात हो रही है? एंडोसाइटोसिस की बात हो रही है। अब यहाँ पे देखो चार ऑप्शंस आपके सामने है। बात हो रही है एंडोसाइटोसिस की। तो एंडोसाइटोसिस की बात करें तो जो एंडोसाइटोसिस है ये किसी कोशिका के बाह्य पर्यावरण से अपना भोजन तथा अन्य पदार्थ ग्रहण करने की क्या है, एक प्रक्रिया है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन प्रोटीन संश्लेषण से संबंधित है? हमें यहाँ पे जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं इनमें से आपको बताना है कौन प्रोटीन संश्लेषण से संबंधित है। ऑप्शन है राइबोसोम, लाइसोसोम, गाल्जी उपकरण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ पे बात करें राइबोसोम की, तो जो राइबोसोम है ये प्रोटीन संश्लेषण से संबंधित नहीं है, बाकी सभी जो है वो प्रोटीन जो संश्लेषण है इससे संबंधित है। नेक्स्ट देखिए, लाइसोसोम में बनने के लिए निम्नलिखित में से कौन उत्तरदायी है ये बताना है। ऑप्शन है अंतर्द्रव्यी जालिका या फिर गाल्जी उपकरण या फिर माइटोकॉन्ड्रिया या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन बी जो है गाल्जी उपकरण, ये यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट यहाँ हमसे बोला है कि वैक्यूल्स के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। अब देखो यहाँ पे चार ऑप्शंस आपके सामने है। ऑप्शन ए क्या कह रहा है? ऑप्शन ए यहाँ पे कह रहा है कि जंतु कोशिकाओं में ये छोटी है और जबकि पादप कोशिका जो है उनमें बहुत बड़ी होती है। बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट, सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है कैलोट्स, जाइलम, माइकोप्लाज्मा या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या पूछा है? सबसे छोटी कोशिका। सबसे छोटी कोशिका होती है माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो आरबीसी जो है, लाल रक्त कणिकाएं जिसे हम बोलते हैं, इसका जीवन काल पूछा है। और इस क्वेश्चन की बात करें तो एसएससी, रेलवे, इनमें बहुत बार रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन। ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए 40 से 120 दिन, या फिर ऑप्शन बी 20 से 120 दिन, या फिर ऑप्शन सी 60 से 120 दिन, या फिर ऑप्शन डी 70 से 120 दिन। जो आरबीसी जो है, लाल रक्त कणिकाएं, इनका जीवन काल होता है 20 से 120 दिन। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। <clears throat> नेक्स्ट देखिए, आपसे बोला है कि कोशिका की आत्महत्या की तहली किसे कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए इस क्वेश्चन को, बहुत बार पूछा गया है एसएससी और रेलवे के अंदर। तो यहाँ पे बोला है सुसाइड बैग किसे कहा जाता है, आत्महत्या की तहली किसे कहा जाता है। ऑप्शन है लाइसोसोम, राइबोसोम, न्यूक्लियोसोम या फिर गाल्जिकाय। तो राइट आंसर हो जाएगा लाइसोसोम। ऑप्शन ए जो है ये यहाँ पे करेक्ट आंसर है, इसको आत्महत्या की तहली कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गाल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या होता है ये बताना है। ऑप्शन ए श्वसन, ऑप्शन बी कोशिका विभाजन शुरू करना, या फिर ऑप्शन सी पाचक रस उत्पन्न करना, या फिर स्त्रावी। फ्रेंड्स बात हो रही है गाल्जी काय का प्रमुख कार्य यहाँ पे पूछा गया है जो कि होता है स्त्रावी। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग डीएनए रखता है? हमें बताना है उस कोशिकांग का नाम जो क्या रखता है, डीएनए रखता है, ये कौन सा है? ऑप्शंस देखिए, ऑप्शन ए सेंट्रियोल, गोल्जी काय, लाइसोसोम या फिर माइटोकॉन्ड्रिया। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवन की मूलभूत यूनिट जो है वो बतानी है क्या है। ऑप्शन है कोशिका, अंग, ऊतक, नाभिक। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखो जीवन की जो मूलभूत इकाई जो होती है वो होती है कोशिका। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोशिका। नेक्स्ट, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? फ्रेंड्स बात हो रही है डीएनए की कि जो न्यूक्लियस है इसके बाहर डीएनए कहाँ मिलता है। ऑप्शन है राइबोसोम, अंतरावी जालिका या फिर माइटोकॉन्ड्रिया या फिर गाल्जिकाय। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी माइटोकॉन्ड्रिया में मिलता है। न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिकीय व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? कोशिकीय व आणविक जीव विज्ञान केंद्र की बात हो रही है। ऑप्शन है कोलकाता, बेंगलुरु, हैदराबाद या फिर मुंबई। तो फ्रेंड्स ये है हैदराबाद में। नेक्स्ट देखिए, फ्लोएम में सहचर कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? किसकी बात हो रही है? फ्लोएम की बात हो रही है कि फ्लोएम जो होता है इसमें सहचर कोशिकाएं किसमें पाई जाती है। ऑप्शन है अनावृत्ति बीजी या फिर ब्रायोफाइट्सा या फिर टेरिडोफाइटा या फिर आवृत बीजी। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आवृत बीजी।
नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कोशिकांग को एटम बम कहते हैं। हमें बताना है कि कौन सी कोशिकांग है जिसको एटम बम कहा जाता है। ऑप्शन है ऑप्शन ए न्यूक्लियोलस या फिर गाल्जिकाय या फिर लाइसोसोम या फिर अंतर्द्रव्यी जलिका। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लाइसोसोम जो है इसको कहा जाता है एटम बम। नेक्स्ट देखिए, जीवाणु कोशिका में सूत्र कणिका की संख्या आपको बतानी कितनी होती है। ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो या फिर ऑप्शन सी अनेक या फिर शून्य। तो यहाँ पे बात करें जीवाणु कोशिकाओं की तो इसमें जो सूत्र कणिकाएं जो होती हैं इनकी संख्या होती है शून्य। नेक्स्ट, जीवाणविक कोशिकाओं में क्या नहीं होता है? ऑप्शन जो दिए हैं चार ऑप्शंस, इनमें से जो जीवाणविक कोशिकाएं होती है इनमें क्या नहीं होता है? ऑप्शन है कोशिका भित्ति, राइबोसोम या फिर माइटोकॉन्ड्रिया या फिर जीव द्रव्य कला। तो आंसर क्या होगा? Option C mitochondria. Protein संश्लेषण जो है इसका प्लेटफॉर्म किसे कहा जाता है? ऑप्शन है गाल्जिकाय, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम या फिर लाइसोसोम। फ्रेंड्स आपने चुना है ऑप्शन सी तो आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है, आपका आंसर हो जाएगा option C ribosome. Next question, वसा का संचय कोशिका का कौन सा अंग करता है? ऑप्शन है गाल्जिकाय, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम या फिर लाइसोसोम। तो वसा का संचय जो है वो किसके द्वारा किया जाता है? गाल्जिकाय। तो आपने अगर ऑप्शन ए चुना है तो आपने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है friends, option A correct answer है। नेक्स्ट, प्रकृति की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है उसका नाम बता दीजिए। ऑप्शन है तंत्रिका कोशिका, बैक्टीरिया, शुतुरमुर्ग का अंडा या फिर ब्लू व्हेल का अंडा। तो क्या है आंसर बताइए। तो देखो अगर आपने ऑप्शन सी शुतुरमुर्ग का अंडा चुना है तो बहुत ही बढ़िया, आपका आंसर एकदम सही है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शुतुरमुर्ग का अंडा। और सबसे बड़ा पक्षी भी कौन सा है? शुतुरमुर्ग। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से सबसे छोटी कोशिका बतानी है। ऑप्शन है अमीबा या फिर डब्ल्यूबीसी या फिर आरबीसी या फिर माइकोप्लाज्मा। तो सबसे छोटी कोशिका जो है वो कौन सी होती है? माइकोप्लाज्मा होती है, माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट देखिए, कोशिका का सबसे छोटा कोशिकांग कौन सा होता है? जो कोशिका जो होती है उसका सबसे छोटा कोशिकांग कौन सा होता है? ऑप्शन है गाल्जिकाई, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम या फिर लाइसोसोम। तो कोशिका का सबसे छोटा कोशिकांक होता है राइबोसोम। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने, नेक्स्ट क्वेश्चन और आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। क्या पूछा है कि जंतु कोशिका का सबसे बड़ा कोशिकांक कौन सा होता है? ऑप्शन है केंद्रक, लवक, गुणसूत्र या फिर गाल्जिकाय। तो राइट आंसर हो जाएगा, सबसे बड़ा पूछा है ना तो सबसे बड़े के लिए आंसर हो जाएगा केंद्रक।
नेक्स्ट, पादप कोशिका का सबसे बड़ा कोशिकांक पूछा है। अच्छा, पादप कोशिका का देखो, पिछले कंफ्यूज नहीं होना है, पिछले क्वेश्चन में जंतु कोशिका का पूछा था और इस क्वेश्चन में पूछा है पादप कोशिका का सबसे बड़ा कोशिकांक पूछा है। ऑप्शन है केंद्रक, लवक, गुणसूत्र या फिर गाल्जिकाय। तो जंतु कोशिका में तो केंद्रक था और पादप कोशिका में आंसर क्या हो जाएगा? लवक। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है 1665 में कोशिका की खोज किसने की थी? ऑप्शन है Robert Hooke, Robert Crook, David Thomson या फिर मैरी फैनक्रोइस। तो देखो 1665 में खोज की गई थी कोशिका की रॉबर्ट हुक के द्वारा। किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने की थी। नेक्स्ट देखिए, कोशिका की सबसे भारी दीवार का नाम बताना है। ऑप्शन है प्लाज्मा झिल्ली, साइटोप्लाज्मा, नाभिकीय झिल्ली या फिर इनमें से कोई नहीं। कोशिका की सबसे भारी जो झिल्ली होती है बाहर की, उसको हम कहते हैं प्लाज्मा झिल्ली। तो देखिए आज के इस सेशन में इतना ही रखते हैं फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, जितना ज़्यादा हो सके आप वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि देखो आप पे निर्भर करता है, आप जितने वीडियो को जितना शेयर करोगे उतने ही लोग यहाँ पे जुड़ सकते हैं। और आप लोगों की तरफ से देखो जितना अच्छा रिस्पॉन्स हमको मिलेगा उससे क्या होता है कि हम मोटिवेट होते हैं और अच्छे से और भी ज़्यादा अच्छा हम आपके लिए कर सकते हैं। और, और जिन भी टाइप, जिस भी टाइप की वीडियोस की डिमांड है वो सारे वीडियोस हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching this video.